सब्सक्राइब कीजिए हमारे चर्ल को और बेल आइकन को देबार ना भूलेगा हमारी लेटेश वीडियो सा से पहले देखने के लिए हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ आरेंपांडे और आप देख रहे हैं केमें टिक्रोलोजी आज मैं के लिए वीवो के चलब से न्यू स्मार्टफोन तो चलिए सुरू करते हैं इस कॉंसेट का ना में भी वो एपक्स इस कॉंसेट का में आपको चार पॉंट दांगा पहला पॉंट है दिस्प्लेई इस फोन के सबसे बड़ी बात है कि इसमें 98 परसेंट डिस्प्लेई है अगर इसे एपल से कंपेर करें तो एपल का और इसके डिस्प्लेई स्कीं 15.21 cm है जो यह डिस्प्लेई होगा वह काफी ड्वांस होगा जो आप डिस्प्लेई उसके लिए हैं उन सबसे सेकन्ड पॉंट है कैमरा इसका कैमरा 12 मेगा फेक्सल है और आप फरंट साइड आप देख सकते हैं कि आगे कैमरा लगाने कि जिता नहीं है तो वीवो ने आपको जैसे ही आपको open करेंगे इस तरह बाहर आजाएगा और जैसे ही आपको open close करेंगे इस तरह अंदर जला जाएगा यह मुझे सबसे अच्छा और unique concept लगा आपको कैसे लगा बताना जरूर कमेंट्स में थर्ड़ पॉइंट है फिंगर प्रिंट स्कैनर मिलता यह डिस्प्ले में आपको मिलेगा और इसमें घास बात है जो आप पहले वीवर की फोन आई थी उसमें एरिया दिया था यह पी टॉच करेंगे तभी स्क्रेंट खुलेगा लेकिन इस फोन में है आप कहीं भी टुच कर ये फोन खुल जाएगा ये जो कंसेट है फिंगर्प्रिंट स्कैनर का ये कुछ लोग को तो बहुत पसंद आएगा हो सकता है ये कुछ लोग को पसंद ना आए क्योंकि इसमें बहुत सा एडिया दे दिया है तो फोर्न गलती से अनलॉफ होने का चांस रहेगा बागी बार मे रहे कि फिंगर्प्रिट किस तरह से काम कर रहा है इस पोर्पाइंट है स्पीकर, आपको इसमें स्पीकर नहीं मिले गा, जो डिस्प्ले होगा, वही स्पीकर की तोड़ा काम करेगा, डिस्प्ले साउंड वाईबरेट करेगा, और साउंड प्रोड्यूस करेगा, बात करें इसकी मेमोरी के तो 6 GB RAM मिलेगा, और Audex 85 GP स्टोरिज मिल अगर वीडियो पसंद आई उत लाइक कमेंट और शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना पूलेगा अगर गेमिंग और टेक्नलोजी पे आप कोई वीडियो चाहिए तो कमेंट कीजिए मैं पूरी कोशिश करूगा बनाने के आज यह वीडियो बसकता है अब मिलते हैं यह वीडियो दिता है।